सिद्ध योग में आपका स्वागत है। हम आप सबके लिए ऑनलाइन योग कक्षाएं आयोजित कर रहे हैं जो अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध हैं। हम प्रत्येक दिन सुबह पाँच बजे से रात दस बजे तक बारह अंग्रेजी और चार हिंदी की कक्षाओं के साथ आपके लिए उपस्थित हैं, ताकि आपको प्रत्येक दिन सही समय पर योग का अभ्यास करने में सुविधा हो। ये दो सप्ताह एक ऐसा समय है जिसमें आप शामिल होकर अपने जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन का अनुभव कर सकते हैं, वह भी बिल्कुल मुफ्त में।
दोस्तों, क्या आपका जो शरीर है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, आपकी मसल्स में, आपके जॉइंट्स में स्ट्रेंथ नहीं है, या फिर आपका जो बॉडी फैट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, आपको बहुत ज़्यादा मोटापा है शरीर पर, ख़ास तौर से आपके पेट पर जो कि बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा परेशानी होती है और आप अपने इस बढ़े हुए वजन को कम करना चाहते हैं, साथ ही साथ आप अपनी बॉडी को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, तो आज हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसे आसन के बारे में जिसका कि नाम है फलकासन। ये इस आसन का संस्कृत नाम है और इंग्लिश में हम इस आसन को प्लैंक पोज कहते हैं। ये आसन आपको हेल्प करेगा ना केवल आपका वजन कम करने में बल्कि आपके शरीर को मजबूत बनाने में भी। मैं अतुल मिश्रा siddhi yoga से आपका स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों, अपने आसन का अभ्यास शुरू करने से पहले हम अपने आसन की कॉन्ट्राइंडिकेशंस को समझ लेते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको शोल्डर से रिलेटेड कोई इंजरी है, कोई पेन है, या फिर रिस्ट से रिलेटेड कोई इंजरी है, या फिर आपको बैक से रिलेटेड कोई इंजरी है, या फिर बैक में पेन है, या फिर आपकी हाल ही में कोई पेट पर सर्जरी हुई है, तो आपको इस आसन का अभ्यास करने से बचना है। तो चलिए दोस्तों, अब हम शुरुआत करते हैं अपने आसन के अभ्यास की। तो जो प्लैंक पोज है ये बैठकर करने वाले आसनों की कैटेगरी में आता है, तो इसका अभ्यास हम अपने दंडासन की पोजीशन से शुरू करेंगे। दोनों पैरों को मिलाकर अपने दोनों हाथों को अपनी बॉडी के साइड से रख के इस तरीके से दंडासन की पोजीशन में आ जाना है। दंडासन की पोजीशन में आने के बाद हमें अपने दोनों पैरों को घुटनों से बेंड करके क्रॉस कर लेना है। दोनों पैरों को क्रॉस करने के बाद हाथों को आगे की तरफ लाके अपने पैरों को पीछे की तरफ खोल देना है। तो सबसे पहले हमको टेबल टॉप की पोजीशन में आ जाना है दोस्तों, क्योंकि जो टेबल टॉप है वो प्लैंक पोज के लिए एक प्रिपरेटरी प्रैक्टिस होती है, तो आपको टेबल टॉप में आ जाना है। तो ये आपकी टेबल टॉप की पोजीशन होगी। अब टेबल टॉप में आने के बाद आपको अपने राइट लेग को पीछे की तरफ सीधा करना है और सामने की तरफ देखिए। तो ये भी एक प्रिपरेटरी प्रैक्टिस है प्लैंक पोज के लिए। तो पहले अगर आप बिगिनर हैं तो आपको इस तरीके से प्लैंक पोज के लिए प्रैक्टिस करनी है। ध्यान रहे आपकी जो दोनों कोहनियां हैं वो सीधे रहेंगी। यहाँ पर आपके शोल्डर जॉइंट, एल्बो जॉइंट और रिस्ट जॉइंट तीनों एक लाइन में रहेंगे। दोनों हाथों की हथेलियां एक लाइन में रहेंगी, हाथों की सारी उंगलियां पूरी तरीके से खुली रहेंगी। ध्यान रहे आपको अपनी बैक को इस तरीके से हंच नहीं करना है।
आपको अपनी स्पाइन को सीधा रखना है और चाहे तो, तो पेट पर थोड़ा और प्रेशर डालने के लिए अपनी बैक को इस तरीके से हंच कर सकते हैं। तो पहले हम राइट लेग को सीधा करके इस तरीके से प्रैक्टिस करेंगे, फिर अपने राइट नी को नीचे ड्रॉप कर देंगे, फिर अपने लेफ्ट नी को सीधा करके इस तरीके से हमें इस आसन का अभ्यास करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि दोनों पैरों से एक एक करके आपको इस आसन का अभ्यास करना है। इस आसन के अभ्यास से जो प्रेशर है वो आपकी रिस्ट पर, शोल्डर्स पर और आपके हैंड्स पर आता है, जिससे कि आपकी हैंड्स से रिलेटेड जो भी जॉइंट है, जैसे shoulder joint, wrist joint, elbow joint, वो सारे स्ट्रांग हो जाते हैं। आपकी जो मसल्स हैं हैंड्स की वो भी स्ट्रांग हो जाती हैं। तो दोस्तों इस तरीके से प्रैक्टिस करने के बाद आपको इस आसन का अभ्यास दोनों पैरों से करना है। तो पहले अपने राइट लेग को सीधा कर देंगे, फिर अपने लेफ्ट लेग को सीधा कर देना है। और ध्यान रहे दोस्तों, इस तरीके से आपको इस आसन का अभ्यास नहीं करना है, अपनी बैक को रिलैक्स रखना है, आपकी बैक पर कोई प्रेशर नहीं होगा। हंच करना है अपनी अपर बैक को और धीरे से आगे की तरफ पुश करना है। तो ये जो है ये इस आसन की फाइनल पोजीशन है। आपको अपनी गर्दन को बहुत ज़्यादा ऊपर की तरफ पुश नहीं करना है, हल्का सा रिलैक्स रखेंगे अपनी नेक को। अगर आपको सर्वाइकल की समस्या है तो आपको अपनी नेक पर बिल्कुल भी प्रेशर नहीं डालना है। तो इस आसन में आप देख सकते हैं कि जो प्रेशर है वो आपकी कोर पर आता है। तो मेन पार्ट जो है वो आपका कोर है, आपका जो पेट है। तो जिन लोगों का पेट बढ़ा हुआ होता है वो इस अभ्यास से अपने बढ़े हुए पेट को कम कर सकते हैं। साथ ही साथ ये आसन जो है आपकी लेग मसल्स और हैंड मसल्स की स्ट्रेंथ बढ़ाने में हेल्प करता है। तो जब आप इस आसन का अभ्यास कर रहे होते हैं फाइनल पोज में ध्यान रखना है, आपको अपने घुटनों को बेंड नहीं करना है, आपको अपने घुटनों को बिल्कुल सीधा रखना है, टाइट रखना है अपनी नी कैप्स को, थाई मसल्स को टाइट रखना है, बैक को हंच करना है और यहाँ पर आप इस तरीके से इस आसन का अभ्यास कर सकते हैं। आप चाहें तो अपने दोनों पैरों को मिला सकते हैं, मिलाकर थोड़ा ज़्यादा प्रेशर पड़ता है आपकी कोर पर। अगर आपको मिलाकर रखने में मुश्किल हो रही है तो आप दोनों पैरों में गैप देकर भी इस आसन का अभ्यास कर सकते हैं। तो ध्यान रहे दोस्तों, इस प्लैंक पोज का अभ्यास शुरू करने से पहले आपको टेबल टॉप की प्रैक्टिस करनी है। टेबल टॉप को जब आप 30 सेकंड से 40 सेकंड तक होल्ड करने लगते हैं, उसके बाद आपको इस आसन का अभ्यास एक एक पैर को सीधा करके करना है। यहाँ पर भी आपको 30 सेकंड से 40 सेकंड तक रुककर इस आसन का अभ्यास करना है दोनों ही तरफ से। जब आप ये दोनों प्रैक्टिस आराम से कर लेते हैं, फिर उसके बाद आपको इस आसन की फाइनल पोज में आना है इस तरीके से। और इस आसन के अभ्यास में क्या होता है दोस्तों, जो प्रेशर है वो पूरे तरीके से आपकी कोर पर, शोल्डर पर और रिस्ट पर आता है। तो आपकी रिस्ट मसल स्ट्रांग होती हैं, आपकी शोल्डर्स जो है वो स्ट्रांग हो जाते हैं और आपकी कोर मसल स्ट्रांग हो जाती है। आगे चलकर बहुत से ऐसे आसन आएंगे जिनमें कि आपको अपनी कोर स्ट्रांग चाहिए होगी और इस आसन के अभ्यास से आप अपनी कोर को बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बना सकते हैं। एज अ बिगिनर आपको इस आसन का अभ्यास 2 से तीन बार और हर राउंड में आप इस आसन को 20 से 30 सेकंड तक एज अ बिगिनर होल्ड कर सकते हैं। इससे ज़्यादा आपको पुश नहीं करना है अपनी बॉडी को स्टार्टिंग में इस आसन को करने के लिए, अदरवाइज आप लोगों को इंजरी हो सकती है। और इस आसन का अभ्यास करते हुए प्रिपरेटरी प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। आप चाहें तो इस आसन का अभ्यास करने से पहले थोड़ा सा रिस्ट रोटेशन और थोड़ा सा शोल्डर रोटेशन कर सकते हैं, ये भी आपको हेल्प करेगा इस आसन के फाइनल पोज को और अच्छी तरीके से करने में। ध्यान रहे, इस आसन के अभ्यास में आपको अपनी कमर के पिछले भाग पर या निचले भाग पर बिल्कुल भी प्रेशर नहीं डालना है। आपका जो प्रेशर है वो आपकी कोर पर रहेगा। तो दोस्तों, ये थी इस आसन के बारे में जानकारी। मैं आशा करता हूं कि आप इस जानकारी के साथ इस आसन का अभ्यास अच्छे से कर पाएंगे और इस आसन से मिलने वाले जो बेनिफिट्स हैं उनको आप ले पाएंगे। तो दोस्तों, करिए आप फलकासन प्लैंक पोज का अभ्यास। हम जल्दी ही मिलते हैं आपसे एक नए आसन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।